आठवें राष्ट्रीय खेलों से उत्तराखंड अब मात्र पिछहत्तर दिन दूर खड़ा है। ऐसे में अब तक National Games के लिए प्लेयर सिलेक्शन को लेकर लगने वाले कैंप नहीं लग पाने से बड़ा सवाल खड़ा हो गया। वहीं सवाल पूछे जाने पर खेल संघ और खेल विभाग एक दूसरे पर इसकी जिम्मेदारी थोप रहे हैं। उत्तराखंड में 28 जनवरी 2025 से प्रस्तावित अड़तीसवें राष्ट्रीय खेलों को लेकर जहां खेल विभाग आयोजन पर पूरा फोकस कर रहा है। बता दें कि National Games से पहले लगने वाले अलग अलग विधाओं के कैंप से खिलाड़ियों की फाइनल राउंड की तैयारी होती है। उन्हें कैंप में ट्रेनिंग दी जाती है, वहीं पर खिलाड़ियों का सिलेक्शन किया जाता है।
देखिए, जियो हमेशा बदलते बदलते रहते हैं। उसके पीछे का कारण जो व्यवहारिक रूप से जो है, जो जो डेट 28 जनवरी की पहले निर्धारित होनी चाहिए थी, उसमें जो समय लगा है, जिसके कारण से जो है, जिसे कह सकते हैं कि आप छः महीने कह लीजिए या तीन महीने कह लीजिए, जो कैंप लगने की आवश्यकता होती है, क्योंकि डेट डिक्लेयर पहले नहीं थे तो इसके कारण से जो है उस वो उस समय तय समय पर नहीं हो पाया। लेकिन अब जो शेष समय है, इससे पहले भी हमारी बैठकें हुई हैं और उसमें ये बता दिया गया था कि आप सितंबर माह से ही जो है आप कैंप लगाना प्रारंभ करें। विभाग पूरी तरीके से संसाधन देने से लेके बजट देने से लेके पूरी तरीके से उनके उत्तराखंड ओलंपिक एसोसिएशन के साथ में खड़े हैं, तो इसलिए इसमें कहीं कोई दिक्कत है नहीं।
नहीं नहीं, कोई ऐसी वाली बात नहीं। खेल समन्वय से होने हैं और हम लोग बहुत ज़बरदस्त तैयारियों के साथ खेल मैदान में हैं। हमारे खिलाड़ी भी खेल मैदान में हैं। खेल विभाग को वित्तीय स्वीकृति देनी है। वित्तीय स्वीकृति जैसे ही मिल जाएगी वैसे ही कैंप शुरू हो जाएंगे।
तो अजीत राठी हमारे साथ में जुड़े हुए ज्यादा जानकारी के साथ में। अजीत, राष्ट्रीय खेल अब ज्यादा दूर नहीं रह गए हैं, लेकिन अभी ये सवाल उठने लगा है कि National Games के लिए जो प्लेयर सिलेक्शन के लिए कैंप लगते हैं वो अभी तक नहीं लग पाए हैं। वाकई में व्यवस्थाओं को लेकर सवाल तो खड़े होते हैं।
आ, बिल्कुल, देखिए आपने ये बहुत सही सवाल उठाया है और चूँकि हम अप, लगातार अपने दर्शकों को राष्ट्रीय खेल के आयोजन की तैयारियों के बारे में बताते जा रहे हैं, तो राष्ट्रीय खेल यहाँ पर प्रस्तावित हैं और ये आ, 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 सभी जानते हैं और ख़ासतौर पर खेल जगत की तमाम हस्तियाँ और खिलाड़ी और जो खेल जगत की समझबूझ रखते हैं उनको आइडिया है कि National Games का आयोजन किस तरह का होता है, कितना बड़ा होता है, कितना उसका किसी राज्य के लिए महत्व होता है। तो पिछले तीन चार साल से यहाँ आयोजन टलता आ रहा है, तो इस बार एक टेंटेटिव तारीख जनवरी से मिली है, तो ओलंपिक संघ ने दी है। तो अभी भी तैयारियों का ये आलम है कि कैंप लगाने के लिए चूँकि एक जियो में संशोधन होना है, गवर्नमेंट ऑर्डर में संशोधन होना है, वो अभी तक नहीं हो पाया है। और जनवरी से जब ये नेशनल गेम की सीरीज़ शुरू होगी यहाँ पर अलग अलग शहरों में, तो उससे पहले नेशनल गेम से तकरीबन छः आठ महीना पहले ये कैंप शुरू होने होते हैं। कैंप का मतलब ये होता है पूरे प्रदेश भर के खिलाड़ी उन कैंप में रहते हैं, फिर उनके कंपटीशन होते हैं। कंपटीशन के बाद जो नेशनल गेम के लिए चयन होना है, तो जो अच्छे खिलाड़ी होते हैं, जो मेधावी होते हैं और जिनमें जो क्षमतावान होते हैं, स्टेमिना युक्त होते हैं, तो उनको फिर चयन किया जाता है उनका नेशनल गेम के लिए। तो ठीक है, अगर इसमें देरी होती है नेशनल कैंप में, खिलाड़ियों का चयन में देरी होती है, नेशनल कैंप में समय छः आठ महीने की बजाय आपको दो ही महीने मिलता है, तो खिलाड़ियों पर फिर किस तरह का दबाव आप रखेंगे मेडल लाने के लिए, चूँकि उनको आपने टाइम ही नहीं दिया। आप सरकारी कामकाज में, सरकारी फाइलों में सारे सा, सारी चीज़ें गुम होती रहती हैं, लाल फीता सही यहाँ पर हावी है। एक जियो बदलने में, एक जियो में संशोधन होने में पिछला एक महीना लग गया। तो जब ये कैंप चूंकि छः से आठ महीने न्यूनतम होने चाहिए, अब दो ही महीने का टाइम लगेगा, तो ऐसे में आप खिलाड़ियों को दोष नहीं दे सकते, पूरा सिस्टम का दोष है, नंबर एक। नंबर दो, क्या आप नेशनल गेम केवल इवेंट के तौर पर ले रहे हैं या अपने खिलाड़ियों को भी उसमें विजयी बनाना है? अगर खिलाड़ियों से मेडल की आपको उम्मीद है तो ये जो प्रारंभिक तैयारियां हैं ये आपकी बहुत पहले हो जानी चाहिए थी। तो नहीं तो ये पूरा का पूरा National Games जो है यहाँ उत्तराखंड में सरकार के लिए केवल एक इवेंट बनकर रह जाएगा। अगर बहुत प्रतिभाशाली खिलाड़ी, बहुत दमदार खिलाड़ी, उनका चयन और उनको पर्याप्त समय नहीं मिलेगा, उनका चयन ढंग से नहीं होगा, तो फिर मेडल की तो आप बात ही छोड़ दीजिए। पिछली बार पच्चीसवां नंबर था नेशनल गेम में उत्तराखंड का, तो इस बार कौन सा नंबर होगा ये आप देख सकते हैं। जी
और बिल्कुल ठीक कहा आपने कि देखिए अगर पहले ही तैयारी यहाँ पर देखी जा रही है कि किस तरह की है, ऐसे में हम आगे की बात करें तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। सबसे बड़ी बात यह कि एक तरफ तो यहाँ पर उत्तराखंड सरकार ये बात बोल रही है कि हमारी तरफ से पूरी कोशिश की जा रही है कि इन गेमों को अच्छी तरह से कराया जा सके। अब क्योंकि National Games के लिए अगर देखें हम तो जो तमाम प्लेयर्स हैं वो बहुत तैयारियाँ करते हैं, अभी तक कुछ अता पता नहीं है कैंप्स का, तो ऐसे में जाहिर है कि सवाल भी पूछे जा रहे होंगे प्रशासन से, सरकार से, क्या कहना है उनका इस मामले पर?
देखिए, खेल मंत्री को आपने सुना तो उन्होंने कहा कि एक शासनादेश है जिसमें संशोधन होना है और उसमें डाइट की और कैंप की जो धनराशि होती है, चूँकि खिलाड़ियों को अब वो पुराना ज़माना चला गया है, डाइट के लिए अच्छी खासी एक धनराशि होनी चाहिए, उसमें फाइनेंशियल जो है स्वीकृति मिलनी है वो अभी तक नहीं मिल पाई है। और मैं आपको बता दूं कि ये एक बहुत वैधानिक और बहुत ही ज़रूरी प्रक्रिया होती है। नेशनल गेम की तारीख से छः महीने पहले से कैंप लगने चाहिए। हमारे यहाँ हालत ये है कि हमारे यहाँ कोच नहीं है। सरकार घोषणा करती है ओलंपिक में जो मेडल लेकर के आएगा उसको सरकार एक करोड़ रुपए देगी, लेकिन अब यहाँ से ओलंपिक में जाने वाले खिलाड़ियों की संख्या बेहद कम है और वो भी जाते हैं, उनको मेडल नहीं मिलता। तो आप चाहे पाँच करोड़ की धनराशि की घोषणा कर दीजिए, उससे क्या फ़र्क पड़ता है जब आपके पास यहाँ पर राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कोच नहीं है, आपके पास ग्राउंड्स नहीं है, आपके पास समय से बच्चों को लाने का कोई एक मैकेनिज्म नहीं है, तो कैसे तैयारी करेंगे, कौन तैयारी कराएगा? ये एक बहुत बड़ा सवाल यहाँ पर खेल विभाग के आ, सामने खड़ा हुआ है कि आपके पास कोच का बहुत भारी अभाव है। आपके पास जो एक राष्ट्रीय खेलों के लिए खिलाड़ियों को तराशने वाले, मांझने वाले जो कोच होने चाहिए वो आपके पास है ही नहीं। आपके पास वो ग्राउंड्स नहीं है जहां रोज प्रैक्टिस होती है, आपके पास वो इवेंट नहीं है जहां शाम।
इसके पीछे वजह क्या है? इसके पीछे वजह क्या है अजीत? क्या अब सरकार और प्रशासन की तरफ से की तरफ से जो ध्यान है वो इस ओर है ही नहीं कि बेसिकली हमें यहाँ पर किन चीज़ों की ज़रूरत है? एक अच्छे कोच की ज़रूरत है, जगह की ज़रूरत है, फील्ड की ज़रूरत है, स्टेडियम की ज़रूरत है, जो तमाम सुविधाएं दी जानी चाहिए उनकी ज़रूरत है, तो उसके लिए उस दिशा में कदम उठाए क्यों नहीं जा रहे हैं? ये उदासीनता है क्यों?
देखिए ये हाँ देखिए बिल्कुल आपने सही कहा है। ये चूँकि ये तो राष्ट्रीय गेम यहाँ ओलंपिक संघ ने उत्तराखंड को इस बार अलॉट कर दिए, एक टेंटेटिव तारीख दे दी। अगर ये नेशनल गेम उत्तराखंड को अलॉट नहीं होते तो आप समझो कि जितनी तैयारी चल रही है उतनी भी नहीं होती। खेल विभाग यहाँ पूरी तरह से उपेक्षित रहा है, बहुत ढंग से यहाँ खेल नहीं होते। हर साल जो खेल कैलेंडर जारी होकर टाइम पर सारे टूर्नामेंट्स होने चाहिए वो नहीं हो रहे हैं। वो जो एक खेल नीति आई थी उसका अता पता नहीं है कहाँ है। और सबसे बड़ी बात क्या है कि आपके पास नेशनल और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के, इंटरनेशनल लेवल के कोच का होना। जब आपको खिलाड़ियों को कोई मांझने वाला, तराशने वाला नहीं होगा, कोई शिल्पी ही नहीं होगा, तो फिर क्या फ़ायदा होगा? और खिलाड़ी कैसे ट्रेनिंग लेंगे, कैसे प्रशिक्षण लेंगे, कैसे कंपटीशन में भाग लेंगे? वो जो एक चैन होती थी कि ब्लॉक पहले ब्लॉक पर खेल होंगे, फिर उसके बाद जिला स्तर पर होंगे, फिर मंडल स्तर पर होंगे, फिर स्टेट चैंपियनशिप होगी। तो मतलब एक पूरा का पूरा जो पुरा प्राचीन बहुत पुराने समय से जो एक सिस्टम चला आ रहा था वो भी एक लुप्त होता दिख रहा है। और अब नेशनल गेम आ रहे हैं तो इतनी जल्दबाजी में है कि दो महीने में ही कैंप लगा करके और यहाँ खिलाड़ियों का चयन कर लिया जाए, फिर कैसे वो खिलाड़ी मेडल लेकर के आएंगे, कैसे उन पर मानसिक दबाव रहेगा जब आधे अधूरे मन से, आधे अधूरी तैयारियों से उतरेंगे। और पिछले दिनों एक फैसला और हुआ कि हम उत्तराखंड से, उत्तराखंड राज्य की तरफ से नेशनल गेम में दूसरे राज्यों के खिलाड़ियों को भी खिलाएंगे। तो ये, ये इस बात का सबसे बड़ा द्योतक है कि आपके पास खिलाड़ी नहीं है, और खिलाड़ी इसलिए नहीं आपके पास कोच नहीं है, कोच इसलिए नहीं है कि आपने प्रयास नहीं किया, आपने प्रयास नहीं किया, आपके पास साधन भी बहुत कमी है। गोलापार में हल्द्वानी में जो एक बड़ा स्टेडियम बनाया सौ डेढ़ सौ करोड़ रुपए खर्च करके, वो गोला नदी ने आधा काट दिया है। आपको आइडिया ही नहीं है कि आपको ग्राउंड्स कहाँ बनाने हैं। राणा प्रताप कॉलेज हैं, स्पोर्ट्स कॉलेज है, वहाँ इतना बड़ा ग्राउंड है, उसमें खरपतवार खड़ी रहती है। ये जो एक सिलसिलेवार जो चीज़ें खेल में होनी चाहिए, जैसे हरियाणा में होती है, पंजाब में होती है, दिल्ली में होती है, राजस्थान में होती है, वेस्टर्न यूपी के इस हिस्से में सारे में होती है, तो उस तरह से जो सिलसिला एक खेल की प्रैक्टिस का होता है, अभ्यास का होता है, कैंप्स लगते हैं, सारी चीज़ें होते हैं, लोग यहाँ से एनआईएस में पटियाला जाते हैं, तो वो बहुत सारे कंपटीशंस होते हैं, प्रतिस्पर्धा आती है, इंस्पायरेशन होता है, तो वो कहीं लुप्त है यहाँ, उसी की वजह से ये सारी चीज़ें देखने को मिल रही है।
चलिए ठीक है अजीत, बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। आगे बढ़ेंगे, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी बद्रीनाथ धाम पहुंचे। मंदिर में पूजा अर्चना कर उन्होंने भगवान बद्री विशाल का आशीर्वाद लिया है। इसी दौरान बद्रीनाथ मंदिर समिति के अधिकारी कर्मचारियों ने मुख्यमंत्री।